Hello everyone, Kamal veg kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं Oats का उपमा। Breakfast के लिए बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी है ये। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले पैन में डालेंगे एक कप Oats और इसको तीन से चार मिनट इस तरह से ड्राई रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे थोड़ा सा। तो तीन से चार मिनट तक मैंने इसको भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी। ये मैंने एक कप पानी डाला है इसमें। मिक्स करें इसको। इसको पकाना नहीं है अभी, बस गैस का फ्लेम ऑफ करें और 10 मिनट तक इसको ढककर इस तरह से रहने दें। पाँच से दस मिनट के बाद इसको इस तरह से प्लेट में निकाल कर इस तरह से फैला दीजिए, तो ये जुड़ेंगे ही नहीं बिल्कुल भी। अब पैन में डालेंगे एक टेबलस्पून ऑयल। अब इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच राई, आधा छोटी चम्मच इसमें डालेंगे जीरा, एक चम्मच इसमें मैंने चना दाल डाली है, ये मैंने भुना हुआ चना दाल ली है। सात से आठ इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, थोड़ा सा इसको भून लेंगे कड़ी पत्ता को। और सात से आठ मैंने इसमें डाले हैं काजू, थोड़ा सा इसको भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज, एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने इस तरह से लंबा लंबा काट लिया था। इस तरह दो हरी मिर्च को भी इसी तरह से काट के डाला है मैंने। इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कटी हुई गाजर, सात से आठ कटी हुई बीन्स, आधा कप इसमें मैंने फ्रोज़न मटर डाले हैं, आप चाहे तो इसमें फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, वन फोर्थ चम्मच के करीब मैंने इसमें डाली है हल्दी, एक टेबलस्पून के करीब मैंने इसमें पानी डाला है कि सब्जियां अच्छे से पक जाए। एक से दो मिनट तक पकाना है, ज़्यादा तो अच्छे से नहीं पकाना है इसको। ढक देंगे, बस एक से दो मिनट इसको पकाना है। तो ये देखिए सब्जियां अच्छे से पक गई है। अब हमने क्या करना है कि जो Oats हमने भून के उसमें पानी डाला है ना, उसकी वजह से एक तो Oats पक भी गए हैं, ये देखिए कितने सॉफ्ट हो गए हैं, और ऊपर से ये खिले खिले भी हो गए हैं। ठंडा होने के बाद ये बिल्कुल खिल से गए हैं। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर बना के देखें, बहुत ही अच्छा बनता है ये। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा एक टेबलस्पून के करीब पानी डाला है, वो मैंने इसलिए डाला है कि Oats जो है सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। बस एक मिनट के लिए इसको ढक देंगे। एक मिनट के बाद ये देखिए कितना अच्छा ओट्स उपमा बना है, बिल्कुल खिला खिला सा। ऊपर से डालें कटा हुआ हरा धनिया और गर्मा गर्म इसको सर्व करें। और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी आज की ओट्स उपमा की रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.